बॉल्वूर्ट सेलेबिटीज के जिंदगी यूं तो बहुत अच्छी होती है लेकिन उनकी एक छोटी सी गलती लोगों को अगर पसंद ना आए तो फिर लोग उन्हें ट्रॉल करने लग जाते हैं जी हाँ यूं तो बॉल्वूर्ट सेलेबिटीज हमेशा चका चौन की दुनिया में रहते हैं लेकिन अगर उनकी एक छोटी सी गलती का अंदाजा लोगों को लग जाता है तो फिर लोग उन्हें बहुत बुरी तरीके से ट्रॉल करने लग जाते हैं ऐसा ही कुछ बॉल्वू उन्हें विवादों के कट घरे में खड़ कर देते हैं अगर हाल फिलाल की बात करें तो महेश भट इन दिन और रिया चकरबर्दी के नाम को लेकर खबरों में चाय हुए हैं शुशान सिंग राजपूत के मौत के बात से ही उनकी रूमर्ड गर्ल प्रेंड यानि की रिया चकरबर्दी के साथ महेश भट की कुछ तस्वीरे हैं जो सोशल मीडिया पर बहुत तेजी से वारल हो रही हैं एक अत्तर साल के महेश भट और 27 साल की रिया चकरबर्दी की ये तस्वीरे पैसे तो भले ही दो साल पुरानी हैं लेकिन इन तस्वीरे में आप देख सकते हैं कि कैसे महेश भट रिया के कंदे पर सिर रख कर सुकून महसूस करते नजर आरहे है वही रिया ने भी उन्हें थामा हुआ है इन तस्वीरों को लेकर महेश भट को काफी ठोल भी गया जा रहा है ये तो रही तस्वीरों की बात लेकिन महेश भट की जिंदगी की अगर हम बात करें तो वैसे भी उनकी जिंदगी काफी जादा सुर्ख्यों में बनी रही है महेश भट ने महस 20 साल की उम्र में शादी कर ली थी उन्हें लौरिन ब्राइट नाम की लड़की से प्यार हुआ और दोनों उसके बाद शादी के बंधन में बंध गए जिसके बाद महेश भट के दो बच्चे बेहुए थे एक का नाम था पूजा भट और दूसरा बेटा था जिनका नाम था राहुल भट लेकिन ये रिष्टा जादा दिन तक चल नहीं पाया जिसके बाद महेश भट ने परवीन बाबी के साथ रहना शुरू कर दिया दोनों ने रिविन में रहने का फैसला किया जब दोनों को प्यार हो गया लेकिन 1989 में परवीन को एक खतरनाग बिमारी हो गई जिसके बाद भी महेश भट ने उनका साथ नहीं छोड़ा लेकिन ऐसी परिस्थित्या आ गई कि दोनों को अलग होना पड़ा और दोनों का रिष्टा वहीं टूप गया परवीन से अलग होते ही साल 1986 में महेश भट ने एक्ट्रिस सूनी राजदान से शादी कर ली जिसके बाद महेश भट की दो बेटियां होई उनका नाम था पूजा भट और शाहीन भट लेकिन इस सब के बाद भी महेश भट का नाम सुर्ख्यों से हटा नहीं आपको बता दें किसके बाद भी वो विवाग में तबाएं जब महेश भट का नाम उन्हीं की बड़ी बेटी पूजा भट के साथ जोड़ा गया महेश भट ने असी के दशप में एक मैगजीन कवर के लिए फोटो शूट करवाया था जिसमें वो अपनी बेटी पूजा भट के साथ ही लिपलो करते नज़र आ रहे थे इतना ही नहीं उन्होंने तो यहां तक कह दिया था कि अगर पूजा मेरी बेटी नहीं होती तो मैं उससे शादी कर लेता जिसके बाद काफी जादा महेश भट को उस वक्त भी ट्रॉल किया गया था लोगों ने उनके तस्वीर के साथ साथ बयान को भी काफी ज्यदा चर्चाव में बनाया रख़ा था और उनकी काफी ज्यदा निंदा भी की थी ऐसे में लोग अभी तक महेश भट को इस बार के लिए ट्रॉल करते नजर आही जाते हैं तो ऐसे में अब आपका क्या कहना इस खबर को लेकर हमें जरूर बताईए अपने कमेंट्स के जरीए